Haryana का करनाल, जिसे सीएम सिटी कहते हैं, आप सोच रहे होंगे कि अगर करनाल सीएम सिटी है तो यहाँ सुरक्षा व्यवस्था भी चाक चौबंद होगी और अपराध तो यहाँ बिल्कुल भी नहीं होगा। लेकिन आप ये बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, क्योंकि सीएम सिटी करनाल में आए दिन आपराधिक वारदातें सामने आ रही हैं और पुलिस हर बार की तरह वही रटा रटाया जवाब देती है कि जल्द ही खुलासा कर दिया जाएगा। एक बार फिर पुलिस और कानून से बेखौफ होकर शातिर बदमाशों ने सनसनीखेज वारदात को अंजाम दिया। बता दें कि यहां पूरी प्लानिंग के साथ एक नाबालिग लड़की को झांसा देकर भगा लिया गया, जिसके बाद अब पीड़ित परिवार अपनी बेटी की बरामदगी के लिए दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर है। केंद्र और प्रदेश सरकार कहती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन ऐसे में कैसे बचेंगी बेटियां और कैसे पढ़ेंगी बेटियां जब वो अपने ही घर में असुरक्षित हैं। जी हाँ, ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक नाबालिग लड़की को उसके ही घर से पूरी प्लानिंग करके भगा लिया गया और इस पूरी प्लानिंग में अहम रोल अदा किया एक शातिर महिला ने, जो नाबालिग लड़की के घर आई, उसके परिवार से मिली और इस सनसनीखेज वारदात को अंजाम दे गई और पीड़ित परिवार में छोड़ गई गम के वो आंसू जो रुकने का नाम नहीं ले रहे। वहीं पीड़ित परिवार का अपनी बेटी के बिना रो रो कर बुरा हाल है। बेटी की बरामदगी को लेकर पीड़ित परिवार कुछ भी करने को तैयार है, यहां तक कि वो लगातार पुलिसकर्मियों से संपर्क कर रहा है, लेकिन फिर भी उसकी कोई सुनवाई नहीं हो रही। पीड़ित परिवार ने शक के तौर पर कईयों के नाम भी पुलिस को बताए हैं, लेकिन फिर भी पुलिस के हाथ खाली हैं। पुलिसकर्मियों से जब पीड़ित परिवार को संतोषजनक जवाब नहीं मिला तो वह एस पी से मिले और अपनी बेटी की बरामदगी की गुहार लगाई। बहरहाल परिवार का अपनी बेटी के बिना बुरा हाल है और उन्हें पल पल अपनी बेटी की चिंता सताई जा रही है, लेकिन इनकी चिंता से किसी को फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सिस्टम सो रहा है और खुद सिस्टम चलाने वालों का नहीं पता कि वो कहाँ है। फिलहाल अब देखना यह होगा कि नाबालिग लड़की को भगाने वालों को पुलिस आखिर कब तक गिरफ्तार कर पाती है और नाबालिग लड़की को कब तक उसके परिवार से मिलवा दिया जाएगा। वहीं सीएमएन भी प्रशासन से अपील करता है कि वो जल्द से जल्द इस मामले में कार्रवाई करे और परिवार की मदद करे ताकि अपराधी सलाखों के पीछे पहुंच सके और नाबालिग अपने परिवार के पास।
है जो आपकी लड़की गई है, क्या नाम था और क्या मामला है?
सर सर हमारी लड़की का नाम है गुलशाना।
हम्म।
और जैसे जिस रात को वो गई है, उस उस रात की शाम को उसकी उन लड़कों की बुआ आई हमारे घर रोजे के इफ्तार के टाइम, उनकी बुआ जी लड़कों की बुआ हमारी बगल में ही रहती है जी, वहीं से चांदसरा में ही।
हम्म। कौन आई? बुआ कहाँ रहती है आपके घर के पास? जो लड़का भगा के ले गया।
हाँ जी, जो लड़का भगा के ले गया।
हम्म।
अच्छा, मैं बोला बच्चों की माँ से, मैं कहा ये क्यों आई, क्या मामला है? अके वे तो वैसे ही आई, कपड़ों के चक्कर में आई होगी।
हम्म।
अच्छा, मुझे उस पर बहम हो गया था जी उस टाइम।
हम्म।
अच्छा, वो हम अपना बिरयानी का काम करें जी, वो काम नबेड़ नबूड़ के दस बजे ग्यारह बजे हम सो गए जी।
हम्म।
अच्छा, हम उठे एक तो शहरी में जी।
आप ये बताओ, लड़के जिस टाइम भागी उसमें भगाने में किसका हाथ है, कौन थे, मुझे ये बताइए आप।
हाँ हाँ जी, लड़की का भगाने में उस, पक्का उसका हाथ है जी। फ़ोन ले ले रही थी हाथ में, कई बार उसकी कॉल आई जी, उसमें न काट दिया हमारे सामने।
कौन?
वो उसकी उनकी बुआ लड़कों की जी।
बुआ।
हाँ जी, मुन्ने की मुन्ने की घरवाली।
तो क्या लड़की का कोर्ट मैरिज हुआ है लड़के के साथ में या क्या?
नहीं जी, कुछ नहीं। उन लड़की की उम्र है जी सोलह साल दो महीने कुछ दिन है।
कितनी उम्र है आपकी लड़की की? तो यहाँ करनाल में आपने मामला दर्ज करवाया है, पुलिस ने उनके खिलाफ क्या एक्शन लिया है?
अजी एक्शन लिया तो बस उनको जो दोषी है उन्होंने उठा ही नहीं रहे, बस वैसे ही कह रहे हैं कहाँ रुक जाओ रुक जाओ होगा इसमें, रुक जाओ। अब अब दस बारह दिन।
S H O S H O से मिले आप?
हाँ जी, सबसे मिले जी हम, एस एच ओ से भी मिले हैं।
किससे मिले? क्या बोला एस एच ओ ने?
उसने भी नु कहा कि जी वहाँ थाने में जाओ, सदर थाने में वो मिले, उससे मिल लियो। और वो कल की बात है जी, वो आप वहाँ मिले
सदर थाने में, सिटी थाने में मामला?
सिटी सिटी थाने में।
सिटी थाने में।
हाँ जी।
तो सिटी थाने में जब एस एच ओ से आप मिले हो तो उन्होंने क्या बोला है, क्या आश्वासन दिया है आपको?
हाँ जी, उन्होंने भी यही कहा जी अगर अगर थोड़ा थमो, उनका पता लग जाना लड़की का, और फिर उसका मामला दर्ज करेंगे। अजी हाँ जी, लड़की बिहार में।
तो लड़की बिहार में है?
फिर हम वो जो एस I S है उसके साथ में हम तीन चार बंदे गए जी गाड़ी करके अपने पास से ही, वहाँ से गए तो वहाँ से यहीं यहीं से ही इन्होंने लीक करी बात जी वहाँ।
हम्म। तो इनको इनको नहीं बोला आपने उठाने को, जो इनकी बुआ है ये, इनको नहीं बोला उठाने को?
हाँ जी, बोला मैं शुरू में ही इन्हीं को बोला, मैं कहा ये मैन मैन जो है मैं उठाने में लड़की भगाने में जी ये है इनकी बुआ।
हम्म।
मैं कहा जी इनको उठा लो, और क्या नाम लेकर उसका भाई सगा और दो लड़के और।
तो अभी पुलिस ने मुकदमा कायम करा है इस मामले में उनके खिलाफ?
नहीं,
नहीं जी, नहीं जी, नहीं।
कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ अभी तक
लड़कों के खिलाफ,
उन उन लड़कों को ऐसे कुछ नहीं करा जी, कोई किसी के लिए
लड़के के खिलाफ? जो लड़का भगा के लेगा उसके खिलाफ?
उसके खिलाफ था।
उसके खिलाफ ही है जी मेरे।
उसके खिलाफ है।
हाँ जी,
लेकिन आपका कहना यह है जो जो यहाँ जो भगाने वाले हैं इनको,
उनको कुछ नहीं करे जी बिल्कुल भी।
चार बंदे हैं।
तो आपने गुहार नहीं लगाई मदद की उनसे कि इनको उठाओ?
हाँ जी, कई बार कह रहा मैं, बार बार कह रहा, मैं कहा सर इनको उठा लो, और मैन जो है ये है उठवाने वाले भगाने वाले ये है जी, इनको उठा लो।
हम्म।
अख हाँ, हम तो जब हम जब करेंगे जब लड़की बयान देगी आने के, तो बताओ लड़की नहीं
जवाई भाई।
तो आप क्या चाहते हो, क्या होना चाहिए ये?
आएगी। आज ये हमारी लड़की सर आ जाए यहाँ से,
और।
अब हम उन वो क्या नाम ले रहे हैं, छोटी उम्र की बच्ची है, क्या पता वो अब उसको पर किस किस बार ले गए जी, नशा कर कर ले गए, कैसे ले गए, हमें तो कुछ हिसाब नहीं लग रहा जी, इसका पता नहीं लग रहा कैसे करके ले गए हैं।
हम्म।
अच्छे लड़के थे जी यार, यहाँ तीन मिले हमने, तीन में भाग गए उसके साथ में ले गए।
तो आपकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है अभी?
नहीं जी, कोई सुनवाई नहीं हो रही सर।
तीन को हम सिटी थाने में भी दे के आए थे।
ठीक है।
हाँ जी,
आपकी बेटी के प्रति क्या मामला है?
बस जी आई शाम के टाइम उनकी वो आई, मोबाइल लेकर घड़ी घड़ी फोन आओ गए, वो कट हो गई।
हम्म। हम्म।
आके बोलती है कहाँ गुलसाना, मैं कहा जी वो बैठी है। फिर बोली मैं तो वैसे ही आई, बैठ कर अपना थोड़ी सी देर चली गई।
हम्म। हम्म।
रात को आई, फिर वो आई होगी उसको एक डेढ़ बजे ले गई उसे उठा कर बुआ उसका
तो बुआ ले गई है वो, तो उस बुआ को नहीं गिरफ्तार करवाया आपने?
बस जी हम थाने में गए, उन्होंने पुलिस वालों ने कह दिया नहीं चलो हम करेंगे कार्रवाई करेंगे, तुम बैठे रहो थम जाओ।
तो आपके कार हाँ। कितने महीने हो गए आपके लड़कियों को जाओ?
हो गए होंगे पंद्रह दिन,
कितने टाइम हो गया?
पाँच पाँच छः महीने हो गए,
तेईस तारीख है जी,
पाँच पंद्रह
पंद्रह दिन ही हो गए, पंद्रह सोलह
पंद्रह दिन
पंद्रह
गई पंद्रह दिनों के करीब हो गए लड़की
पंद्रह। अच्छा,
हाँ पंद्रह दिन
को।
पंद्रह दिन।
पंद्रह दिन सारे हो गए हैं।
तो इसमें जो है पुलिस ने आपकी कोई मदद करी?
इसमें उन्होंने कुछ नहीं नहीं कुछ नहीं करी भी मदद।
तो आप क्या चाहते हो, क्या होना चाहिए इनके खिलाफ?
बस बस हमने सोचा हमारी लड़की आ जा और उसको सजा मिलनी चाहिए लड़के को और उसे उनकी बुआ को भी,
हम्म। हम्म।
जो चार दोषी है।
जो हाँ और जो बुआ के साथ में है तीन लड़के चार लड़के उनको भी।
बुआ के साथ जो हो रहा है। ठीक ठीक।
Audio Jungle.